हाय गाइस, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ सब खैर खैरियत से होंगे। तो गाइस यार, आज की वीडियो मैं ओपन माहौल में शूट कर रहा हूँ, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको कैसा लगा ये बैकग्राउंड का नज़ारा। तो गाइस यार, आज की जो वीडियो बना रहे हैं हम इस टॉपिक पे बना रहे हैं कि आपने कई वीडियोस में देखा होगा कि केले को स्प्राइट का इंजेक्शन लगाया जाता है और उसका कलर कुछ इस तरीके से हो जाता है। तो गाइस यार, आज की इस वीडियो में हम वही प्रूफ करेंगे कि क्या ये वाकई सच है, अगर सच है तो कितना सच है और ये कैसे अपना कलर चेंज करता है। तो इसके लिए हमें चाहिए होगा एक बनाना और एक अदद स्प्राइट और एक सिरिंज। तो तरीका काफ़ी सिंपल है, हमें इस स्प्राइट को डाल देना होगा एक गिलास में। गाइस यार, यहाँ जब ढक्कन ओपन होता है तो ये आवाज़ मुझे काफ़ी पसंद है। तो चलें, बस इतना काफ़ी है। तो गाइस यार, इसको हम भर देते हैं इस सिरिंज में। तो गाइस यार, ये इंजेक्शन हम इस मरीज़ को लगा देते हैं। तो गाइस यार, हमने इस मरीज़ को मुकम्मल तौर पे वैक्सीनेटेड कर लिया है। इसको हम रख देते हैं पूरे एक दिन के लिए। तो एक दिन के बाद हम देखते हैं कि इसका क्या रिज़ल्ट आता है। तो गाइस यार, आज इस केले को पूरे 24 घंटे गुज़र चुके हैं। तो अभी इसको काट के दिखाते हैं कि इसकी अंदर से क्या हालत है। तो चलें, इसे मैं एक छुरी की मदद से काट लेता हूँ। तो आपने देखा ये बिल्कुल वैसे का वैसा ही है।
तो जो वीडियो आपने यूट्यूब पे इस तरह की देखी होंगी तो वो बिल्कुल फेक हैं। तो गाइज़ यार, आप अगर इस तरह की वीडियोस यूट्यूब पे देखें तो उन पे एतबार ना कीजिएगा, क्योंकि इस तरह की कई वीडियोस बनी हुई है जो कि फ़ेक हैं। तो आप अपने भाई को कमेंट सेक्शन में बताइएगा और मैं आपको अपनी वीडियोस में इसे एक्सपोज करूंगा और उसकी ओरिजिनलिटी दिखाऊंगा। तो गाइस यार, उम्मीद करता हूँ आपको मेरी हर वीडियो पसंद आती होगी। तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलता हूँ आपको अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए अपने भाई को दीजिएगा इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।